तो बेसिकली आज की हमारी क्लास में हम बात कर रहे हैं data सिलेक्शन। जी हाँ, data सिलेक्शन हमारा आज का क्लासेस है। अब लगे सर data सिलेक्शन आज ही क्यों पढ़ा रहे हैं दूसरे दिन? देखिए क्या है कि जब भी हम Excel में कुछ काम करते हैं तो सबसे पहले जरूरत पड़ती है data को सिलेक्ट करने की। किसकी? सिलेक्ट करने की। हमें कॉपी करना है, हमें पेस्ट करना है, हमें फिल्टर लगाना है, हमें पिवट लगाना है।
चलो।
इन सबों को सबसे पहले क्या करना होता है? Data select.
जी।
अगर हम data को सिलेक्ट ना करें तो क्या लग रहा है कॉपी हो जाएगा? कॉपी नहीं होगा।
नहीं।
तो data सिलेक्शन है जरूरी है। तो data सिलेक्ट कैसे करें, आज हम इसी चीज पे आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। तो जैसे आपके सामने दिख रहा है data और इसको माउस से सिलेक्ट करना है, तो हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे और नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आएंगे तो data हमारा सिलेक्ट हो जाएगा। ठीक है।
जी, जी।
या दूसरा है कि आप स्टार्टिंग के data में क्लिक करें, अपने कीबोर्ड का शिफ्ट की को प्रेस रखें और data के सबसे लास्ट में क्लिक कर दें तो देखिए data आपका सिलेक्ट हो जाएगा। होता क्या है कि कर्सर यहाँ है, अगर मैं नॉर्मली क्लिक करूं तो कर्सर मूव होगा यहाँ पे, लेकिन जैसे ही शिफ्ट के साथ मैं प्रेस करूंगा सिलेक्शन मूव हो गया।
जी।
दूसरी तरह से आप A1 पे कर्सर रखा हमने, शिफ्ट के साथ data के लास्ट में जाके क्लिक किया तो क्लिक करते ही हमारा data सिलेक्ट हो गया।
<clears throat>
क्या हुआ हमारा data? Data हमारा सिलेक्ट हो गया। हालांकि इसको हम कंट्रोल ए से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, हम इसको कंट्रोल ए से भी सिलेक्ट कर सकते हैं।
कर सक
ठीक है,
जी।
तो आप जैसे शिफ्ट के साथ भी सिलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे, शिफ्ट और एरो की के साथ, और कंट्रोल ए से सिलेक्ट ऑल होता है। तो कंट्रोल ए जो आपका है वो कंट्रोल ए आपका होम मेनू बार के अंदर आपके साथ फाइंड एंड सेलेक्ट होता है, उसमें आएंगे तो आपको गो टू स्पेशल दिखेगा। इस पे जब क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे होता है करेंट रीजन, तो करेंट रीजन को सिलेक्ट होता है। अब यही आप दो बार जो है प्रेस कर दें तो पूरी शीट सिलेक्ट हो जाएगी। एक बार कंट्रोल ए तो data होगा, दूसरा बार सिलेक्ट करेंगे तो पूरी शीट सिलेक्ट हो जाएगी।
जी।
पूरी शीट को सिलेक्ट करने के लिए आप वन और ए के बीच का जो ट्रायंगल है इस पर भी क्लिक करेंगे तो पूरी शीट सिलेक्ट हो जाएगी।
हुँ।
और जब कंट्रोल ए करते हैं तो एक चीज का ध्यान रखेंगे कि कंट्रोल ए अगर आपके data में ब्लैंक सेल है तो इसके ऊपर ही सिलेक्ट कर पाएगा, इसके नीचे नहीं।
हुआ कि मान लीजिए office में आपको एक पिवट लगानी है और आपके पास जो है साठ सत्तर हजार का data है, पचास पचपन हजार पे आपको एक ब्लैंक रो दिया गया है और उस ब्लैंक रो में जो आपका जो ब्लैंक रो है उसमें ऐसा हो सकता है कि जो नीचे के data इंपॉर्टेंट हो, आपने देखा नहीं, आपने पिवट लगा दिया, तो नीचे का जो दस पंद्रह हजार का data है उस पर पिवट लगा ही नहीं और आपकी टोटल मैच नहीं हो रही है, आपको एरर आ रहा है, आप परेशान है कि ऐसा क्यों हो रहा है।
जी।
इसलिए सिलेक्शन करते समय देख लें कि ब्लैंक है या ना। अब क्वेश्चन आता है कि data में ब्लैंक है कैसे पता चलेगा, तो उसके लिए आप data के स्टार्टिंग में कर्सर रखें, अपने कीबोर्ड के कंट्रोल के साथ डाउन एरो प्रेस करें। जैसे कंट्रोल के साथ डाउन एरो प्रेस करेंगे data के सबसे लास्ट में पहुंच जाएंगे। कहां पहुंच जाएंगे? सबसे लास्ट में,
हाँ, लास्ट।
या फिर जहां ब्लैंक है वहां पहुंचेगा। जैसे यहां देखिए ब्लैंक आ गया,
जी।
तो ये क्या होता है, सीरीज होता है। जैसे फिल का सीरीज जहां जहां data मिल रहा वहां से रुकेगा, जहां data मिलना बंद होगा वहीं पे कर्सर रुक जाएगा। ऐसे अगर ब्लैंक है, जैसे यहाँ पे मैंने कर्सर रख दिया और मैं यहाँ से कंट्रोल और डाउन एरो प्रेस करता हूं, सबसे लास्ट में पहुंच जाएगा क्योंकि सारा ब्लैंक है। अब मैं यहाँ से कंट्रोल अप करूंगा तो कहाँ पहुंचेगा, सबसे ऊपर जहां उसको data मिलेगा।
हुँ।
तो फिल को मतलब कि data और ब्लैंक की सीरीज को ये फॉलो करता है, ठीक है।
जी।
तो ये ध्यान रखिएगा। दूसरा, सिलेक्शन करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप शिफ्ट के कंट्रोल शिफ्ट के साथ भी कर सकते हैं। Control shift right arrow down arrow. हमने क्या किया, control shift right arrow down arrow. लेकिन यहां पे देख लीजिएगा, अगर ब्लैंक सेल हुआ, रो ब्लैंक हुआ, तो उसी के ऊपर रुक जाएगा। फिर आपको मैनुअली एक बार और प्रेस करके फिर आना, ठीक है।
जी।
अब यहाँ पे एक चीज और है कि आप कंट्रोल शिफ्ट आपके कीबोर्ड में देखिए ई एन डी एंड का बटन होगा, वो प्रेस करेंगे तो आपका data सिलेक्ट हो जाएगा।
जी।
तो क्या सिलेक्ट होगा, यूज्ड सेल। जितना सेल आपने यूज किया है वो सिलेक्ट होगा। क्या सिलेक्ट होगा, जितना सेल हमने यूज किया है,
जी।
समझे। अगर आपने फालतू का सेल यूज नहीं किया, जैसे कि यहाँ देखिए सीट वन पे सिर्फ data है, कंट्रोल शिफ्ट एंड करते हैं तो जितना data है ना उतना ही सिलेक्ट हो रहा है, उसके बाद का data सिलेक्ट नहीं हो रहा है, ठीक है।
जी।
बोलेंगे सर आपने तो बहुत सारे शॉर्टकट्स बता दिए, ये सारे शॉर्टकट मैंने लिखा भी नहीं। कोई बात रिकॉर्डिंग में मिलेगा, फिर क्या रिकॉर्डिंग में एक एक करके लिखना पड़ेगा, ऐसा कोई बात नहीं है। आप चले जाएं यहाँ सिलेक्शन, यहाँ पे सिलेक्शन शॉर्टकट, यहाँ पे मैंने शॉर्टकट जो सिलेक्शन के लिए रिक्वायर्ड है उसका लिस्ट दिया हुआ है, आप इसको यूज कर सकते हैं। लेकिन आप चाहते हैं कि मुझे पूरा का पूरा शॉर्टकट मिल जाए, क्या मिल जाए? पूरा का पूरा शॉर्टकट लिस्ट। तो इसके लिए आपको कहाँ जाना पड़ेगा?
हुँ।
Excel help में। होम मेनू बार के इसमें ऊपर टाइटल बार में देखिए सर्च होता है, इस सर्च पे आए और यहाँ पे टाइप करें शॉर्टकट्स, ठीक है। यहाँ दिखेगा एक कीबोर्ड शॉर्टकट इन Excel, दिखा? क्लिक करेंगे यहाँ आपका आएगा।
जी।
इसके लिए इंटरनेट एक्सेस होना चाहिए सर, क्योंकि इंटरनेट से लेता, लेता है। और यहाँ पे अब जब जाएंगे देखेंगे नीचे सारे शॉर्टकट लिस्ट, यहाँ देखिए सारे शॉर्टकट लिस्ट आप दिख रहा है,
हुँ। जी।
दिख रहा है सर, यहाँ पे दिख रहा है,
जी। हाँ जी।
ये सारे शॉर्टकट लिस्ट है।
हाँ जी सर।
अब इसको आप रट्टा मार लीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, ये आपके ऊपर। हालांकि रट्टा मार संस्कृत के श्लोक की तरह से आप रट्टा मार लें तो ये नहीं होने वाला है, ठीक है। इसकी प्रैक्टिस जरूरत पड़ेगी,
ठीक।
ओके। अब बात करते हैं मल्टी सेल सिलेक्शन की। मुझे इसके अंदर कुछ कुछ सेल सेलेक्ट करने, पूरा सेल नहीं, कुछ कुछ सेल्स को सिलेक्ट करने हैं। तो मैं यहाँ पे कर्सर रखूंगा, अपने कीबोर्ड के कंट्रोल को होल्ड करूंगा और जहां मर्जी वहां मैं क्लिक करूंगा। जैसे आप देखेंगे क्लिक होगा, क्लिक होते ही आपका ये जहां जहां data है वो आपका क्लिक हो जाएगा, ठीक है,
जी।
समझे? बट इसको आप कलर कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, बट कॉपी नहीं कर सकते। अगर आपको मल्टीपल सेल में कॉपी करना है तो सीक्वेंस फॉलो करना हो। जैसे यहाँ पे क्लिक किया, कीबोर्ड होल्ड किया, यहाँ, यहाँ, अब मैं इसको कॉपी करके कहीं भी पेस्ट कर सकता हूँ, ठीक है। इसको कॉपी करके कहीं पेस्ट कर सकता हूँ।
जी।
तो सीक्वेंस में करेंगे तो कॉपी हो जाएगा, कहीं उल्टा सीधा करेंगे तो नहीं होगा। इसी में हम Excel सीट एक और काम कर सकते हैं। हमने एक सीट लिया, इसमें कई सारे हमने शीट इंसर्ट कर दिए। अब मुझे हर सीट के ऊपर जाना है और डेट टाइप करनी है। मुझे हर सीट के ऊपर क्या करना है, डेट टाइप करना है।
हुँ।
तो क्या करें इसके लिए, तो इसके लिए हमें यहाँ क्या करना है, डेट को टाइप करना है। देखो उससे पहले आप या पहले वाले शीट पे क्लिक करो, अपने कीबोर्ड का शिफ्ट की होल्ड करो और सबसे लास्ट में क्लिक करो। ऐसा करते ही क्या होगा कि इसके बीच का सारा शीट सेलेक्ट हो जाएगा। अब मैं कहीं भी कुछ करूँगा तो पूरी शीट पे टाइप होगी। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा डेट और यहाँ पे हमने डेट टाइप कर दिया, डेट आ गया, समझे?
जी।
तो देखेंगे हर सीट के सेम लोकेशन पे आपको डेट दिख जाएगा एक ही बार में।
तो पहले शिफ्ट दबा के
पहले आप पहले सीट को क्लिक करें, कीबोर्ड का शिफ्ट की को प्रेस रखें और लास्ट वाले सीट पे क्लिक करें, पूरा सीट सेलेक्ट हो जाएगा, ऊपर ग्रुप लिखा हुआ आ जाएगा। अब मैं जो भी टाइपिंग करेंगे या जो भी को भी जो भी फीचर अप्लाई करेंगे वो हर एक सीट पे अप्लाई होगा सेम लोकेशन। जैसे डी थ्री तो हर सीट के डी थ्री पे आप जो करेंगे वो आपको आ जाएगा। एक तरह से कार्बन कॉपी याद होगा ना, हम लोग अपने स्कूली लाइफ में कार्बन कॉपी का इस्तेमाल करते थे,
ठीक। जी। <laughs>
ठीक है,
हाँ जी।
उसी तरह से। लेकिन मुझे सारे शीट नहीं, कुछ सिलेक्टेड शीट पे करने हैं। जैसे मैं शीट फोर पे करना चाहता हूँ। अब अपने कीबोर्ड का कंट्रोल होल्ड कीजिए, जिस जिस सीट पे करना चाहते हैं उस सीट को सिलेक्ट कर लीजिए। तो सीट फोर, सीट फाइव, सीट टू। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ टाइम और टाइम दे दिया, ठीक है। अब देखेंगे कि सीट फाइव में टाइम नहीं है, बट सीट सिक्स में है, सीट सेवन में नहीं है, बट सीट टू में है, ठीक है।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो कंट्रोल का यूज सिर्फ सेल के ऊपर ही नहीं, कंट्रोल का यूज आप सीट के ऊपर भी कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन तो नहीं है आप लोगों को?
नहीं सर।
चलिए
No sir.
राहुल जी, आपको,
Advance.
राहुल जी आपको कोई डाउट तो नहीं है?
No sir, no sir.
चलिए अब बात करते हैं data टाइप। अगर आप data टाइप करते हैं Excel में तो उसका भी कुछ रूल्स है, जान लीजिए। जैसे मैंने अपना नाम टाइप किया यहाँ पे Sujeet Kumar, तो आप देख रहे हैं कि बी में चला गया। जैसे बी के ऊपर कुछ टाइप करेंगे कट गया। तो ऐसा नहीं कि डिलीट हो गया है, ये एक सेल के अंदर होता है। इस पर क्लिक कीजिए, देखिए ऊपर Sujeet Kumar पूरा दिख रहा है। तो जो भी वैल्यू टाइप होती है वो सेल के अंदर टाइप होती है।
हाँ जी सर।
कॉलम को छोटा या बड़ा करने से आपका data की विजुअलाइजेशन जाता है, बट ओरिजिनल जो data है आपको होता ही होता है।
दूसरा कि जैसे ही आप नंबर लिखेंगे, नंबर लिख के एंटर करेंगे तो वो हमेशा वो आपके किसमें आ जाएगा, राइट साइड में आ जाएगा, ठीक है। लेकिन जैसे ही कोई टेक्स्ट लिखेंगे वो लेफ्ट साइड में आ जाएगा।
जी।
ये इंडिकेट करता है कि ये नंबर है और टेक्स्ट है। हालाँकि हम साइड अपने हिसाब से ऊपर से यहाँ से चेंज कर सकते हैं, लेकिन जो डिफॉल्ट होता है वो यही होता है।
हुँ।
ओके,
हाँ जी।
जी।
और साथ में कभी भी नंबर के साथ कोई टेक्स्ट आप नहीं लिखिएगा। अगर लिखते हैं तो कैलकुलेशन की उम्मीद नहीं कीजिएगा। जैसे यहाँ पे कुछ मेजरमेंट हमने लिखा कि यहाँ पे, अ, 25 फीट, 26 फीट, 27 फीट, 80 फीट, इस तरह से 90 फीट। अब मुझे इनको सम करना है। क्या करना है? सम करना है, बट सम नहीं होगा, समझे?
और सर अगर सर अगर अ, इसके अ, फ़ीट की जगह पे वो जो 1 वो क्या बोलते हैं, जो उसका क्या बोलते हैं रिटर्न में नहीं हो तो वो
सेमी कॉलन होता है वही ना, ये इन्वर्टेड कॉमा होता है वही बोल रहे हैं ना हम, कोटेशन मार्क।
हाँ जी, हाँ जी, वही, वही। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
नहीं, वो भी नहीं।
वो
किसी भी तरह का स्पेशल करेक्टर, किसी भी तरह का स्पेशल करेक्टर या करेक्टर नहीं होगा। तो इसके दो तरीके हैं।
सर जो 2 डॉट हाँ जी, जो इंच इंचेस का आता है 2 डॉट और 1 डॉट आता है, वो ऊपर कॉमा बोलते हैं, कुछ बोलते हैं उसको याद नहीं आ रहा।
नहीं सर, वही तो स्पेशल करेक्टर, वो भी तो स्पेशल करेक्टर हुआ ना सर।
हाँ जी, हाँ जी, वो भी काम नहीं आएगा?
नहीं,
ओके।
तो इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि आप पहले कॉलम में मेजरमेंट लिखें, दूसरे कॉलम में आप जो फिट लिखना है और जो भी लिख देना चाहते हैं वो लिख दीजिए, ठीक है,
हुँ।
इस तरह से। लेकिन नहीं, मुझे इसी पे करना है और सम भी करना है, तो फिर उसके लिए हम यूज करते हैं कस्टम फॉर्मेटिंग। हम सिलेक्ट करेंगे data को और हम जाएँगे किसमें, नंबर में, और यहाँ कस्टम में आएँगे और कस्टम में यहाँ हम डालेंगे जीरो, और मुझे आफ्टर करना है तो जीरो के बाद हम इन्वर्टेड कॉमा में एफ टी फिट कर देंगे। हम इन्वर्टेड कॉमा में क्या कर देंगे, एफ टी फिट कर देंगे,
जी।
फिर
ठीक है। और एंटर प्रेस कीजिए, ये आपका तो जो 25 एफ टी जो है वो जस्ट विजुअल है, ओरिजिनल नहीं है।
जी।
ओरिजिनल में आपका 25 ही है। तो जैसे कि Excel पे
जी।
हुँ।
data दो तरह का होता है, एक विजुअल एक ओरिजिनल, ठीक है ना।
जी।
जी।
और जब भी कोई फॉर्मूला या कैलकुलेशन होता है वो ओरिजिनल पे होता है, ना कि विजुअल पे होता है।
ठीक है, हालाँकि कस्टम फॉर्मेटिंग को आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे, फिलहाल आप इसको समझिए कि नॉर्मल है।
जी। हुँ।
अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है डेट टाइप करने की। अगर मैं डेट टाइप करना चाहता हूँ, सबसे पहले चेक कीजिए अपना system डेट। मेरा system डेट है वो है D D M M Y Y. क्या है? D D M M Y Y, मतलब कि पहले डेट फिर मंथ। आज की डेट डालनी है तो सिक्स लैख थ्री कर दूंगा तो ये डेट आ जाएगी। बट आपके system में देखेंगे कि आपके system के अंदर जो डेट होगा वो अगर एम एम डी डी हुआ तो आपको सिक्स स्लैश थ्री नहीं थ्री स्लैश सिक्स करना होगा। ठीक है,
जी।
लेकिन आपको कंफ्यूजन हो रहा है कि कौन सा एम एम डी डी है, डी डी एम एम है, आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो आप सिंपल सा सिक्स डैश मार्च लिख दीजिए, वो ऑटोमेटिकली वो एक्सेप्ट कर लेगा सिक्स मार्च। ठीक है सर।
जी।
अब टाइम लिखने की बात करें हम, जैसे मुझे अ, अभी का टाइम चाहिए तो मैंने यहाँ पे नौ बज के और चार क्या कर दिया, मिनट कर, चार मिनट कर दिया, तो ये सुबह के में आ गया।
ठीक है सर।
मुझे यहाँ पे नौ बज के चार मिनट में A M P M declare करना पड़ेगा, तब जाकर रिजल्ट आएगा। या फिर आप डायरेक्ट डाल दीजिए twenty one slash four, enter press कीजिए, रिजल्ट आएगा।
जी।
ठीक है,
हाँ जी।
तो टाइम के ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं कैलकुलेशन फॉर्मूला। देखिए हम Excel में सारा कैलकुलेशन जो आप दिख पा रहे हैं आपको, सारा कैलकुलेशन कर सकते हैं। प्लस करना, minus, multiply, divide, power. Power मतलब जैसे मुझे टेन का स्क्वायर निकालना है तो यहाँ पे टेन पावर, ये पावर का सिंबल शिफ्ट सिक्स के साथ आता है टू, ये आपका आ गया वन थाउजेंड वन हंड्रेड। इस तरह से ऐसी बाकी कैलकुलेशन कर सकते हैं।
जी।
कैसे करें देखते हैं। जैसे आपके सामने दिख रहा है एक data है, मुझे सब में क्या करना है, बीस रुपए ऐड करने हैं, बीस रुपए ऐड करके टोटल यहाँ दिखाना है। तो मैं यहाँ पे इक्वल नाइन्टी प्लस ट्वेंटी करके भी करेंगे तो एक सौ दस आ जाएगा, लेकिन ये गलत होगा क्योंकि कल के डेट में नाइन्टी फाइव हुआ तो ये आपका चेंज नहीं होगा। तो क्या करें, तो इसके लिए हम इसको जैसे इस पे क्लिक करेंगे इसका एड्रेस आ जाएगा। एड्रेस क्या है, ए टू। ए टू मतलब A colon two number row, A two plus twenty. अब ए टू पे ट्वेंटी ऐड नहीं हो रहा है, ए टू की जो वैल्यू जो कि नाइन्टी फाइव है उसमें ट्वेंटी ऐड होके रिजल्ट जो है आपके सामने एक सौ पंद्रह आएगा। ठीक है, अब मैं इसको नीचे के तरफ ड्रैग कर देता हूं। जैसे नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे आप देखेंगे कि जो यहाँ A2 था ये यहाँ A3 हो गया, यहाँ A4 हो गया, या A5 हो गया।
हाँ जी।
जैसे ही कोई फॉर्मूला आप लगाते हैं, तो कैलकुलेशन लगाते हैं, नीचे ड्रैग करेंगे तो इंक्रीज एंड डिक्रीज होता है उसका सेल एड्रेस, जो कि बेनिफिट है, वरना आपको एक एक सब में लगाना पड़ता। तो इंक्रीज की बात हो गई, डिक्रीज मतलब इस पे क्लिक करके मैं ऊपर की तरफ जाएंगे तो ये क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। तो इंक्रीज एंड डिक्रीज होता है।
जी।
देखिए प्रॉब्लम कब होगी, जब हमने इक्वल प्रेस किया। अब यह ध्यान रखिएगा, आप बिना इक्वल के कुछ भी लिखेंगे system समझेगा कि आप कोई टेक्स्ट या नंबर लिख रहे हैं। लेकिन जैसे आप इक्वल लिखे लगा के लिखेंगे तो system समझेगा कि कोई कैलकुलेशन या कोई फॉर्मूला इस्तेमाल किया जा रहा है। तो मैंने यहाँ पे इक्वल प्रेस किया और इसको सिलेक्ट किया और फिर हम D1 को सिलेक्ट किए, क्योंकि इस बार 20 जो है मैनुअल नहीं, ऊपर D1 पे लिखा हुआ है।
जी।
तो A2 plus D1 enter press किया तो यहाँ देखिए 115 रिजल्ट आ गया। अब इसको सिलेक्ट करके हम नीचे की तरफ ड्रैग करते हैं। नीचे जैसे इसको ड्रैग करेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पे आपका A2 है, जो नीचे A3 हुआ तो D1 में तो D2 हो गया। अब मुझे A1, A2 को A3 करना था, बट D1 तो फिक्स है हमारा।
हाँ जी।
तो ऐसे केसेस में
हुँ।
जी।
अब हर एड्रेस का दो पार्ट होता है, कॉलन एंड रो, और मुझे जो ड्रैग करना है टॉप टू बॉटम, तो हम वन के आगे डॉलर का साइन लगा देते हैं। अब नीचे ड्रैग करेंगे तो D1 हमारा फिक्स है, D1, D2, यहाँ पे D2, D3 नहीं हुआ, सिर्फ D1 रहा। समझे?
हुँ, सर एक बार और बताएँगे?
देखिए क्या है, सिंपल समझिए कि हमने क्या किया हुआ है कि यहाँ पे प्रेस किया हुआ है, जब नीचे ड्रैग करेंगे तो A2 A3 होगा, तो D1 में तो D2 होगा, हुआ ना सर? अब मुझे A1 को A2 को A2, A3, A4, 5, 6 करके बढ़ाना है क्योंकि मेरा नंबर आगे बढ़ रहा है, पर D1 हमारा फिक्स है, D1 हमारा D1 नहीं होना चाहिए, D2, D3, D4 नहीं होना चाहिए।
हाँ जी।
ऐसे केसेस के लिए हमने इसके रो के आगे डॉलर का साइन लगा दिया। इसको बोलते हैं फ्रीज करना या एब्सोल्यूट रेफरेंस, समझे? अब इसको हम नीचे की तरफ ड्रैग करते हैं, रिजल्ट आ गया।
ठीक है।
जी।
अब कंफ्यूजन होगा कि कहाँ कहाँ डॉलर लगेगा, तो ध्यान रखिए यहाँ पे। अब जैसे मुझे यहाँ पे क्या करना है, टेबल बनाना है। मुझे फाइव टू जा, फाइव थ्री जा, फाइव फोर जा, ऐसे सेवन टू जा, सेवन थ्री जा, सेवन फोर जा का टेबल बनाना है। तो मैंने क्या किया कि फाइव को मल्टीप्लाई कर दिया टू से, तो पाँच फाइव टू जा टेन आ जाएगा यहाँ पे। हम लोग हिंदी में फाइव पाँच दूना दस बोलते हैं, इंग्लिश में फाइव टू जा होता है।
हुँ। हुँ।
तो यहाँ पे टेन आ गया। अब मुझे नीचे की तरफ ड्रैग करना है। जब नीचे ड्रैग किया तो रिजल्ट गड़बड़ है। क्यों गड़बड़ है?
जी।
कि यहाँ पे ये दोनों सिलेक्टेड है, लेकिन जब नीचे किया तो ये दो तीन हुआ, मतलब टू जो है थ्री हो गया, ये तो चलेगा, बट फाइव टेन क्यों हुआ? फाइव को टेन नहीं होना था ना, गड़बड़ है ना सर। मतलब कि सी आपका जो यहाँ पे, यहाँ जो आपको डी थर्टीन है, ये डी ट्वेल्व होना चाहिए था, समझे?
5 हुँ। अ
ये डी ट्वेल्व यहाँ वाला, तो यहाँ पे हम ट्वेल्व के आगे क्या लगा देते हैं, डॉलर साइन।
ये वाला।
हम नीचे ड्रैग करेंगे तो अब क्या होगा, अब देखिए आपका डी ट्वेल्व फिक्स हो गया।
जी।
अब इसको नीचे ड्रैग कर दीजिए तो फाइव का बारह आ गया। अब मुझे बाकी नंबर के जो क्या बोले,
सर ये हो गया डी12 फ्रीज़ हो गया, कहने का मतलब।
हाँ फ्रीज मतलब एब्सोल्यूट हो गया, आगे नहीं बढ़ी, इंक्रीज नहीं होगा, वो फिक्स हो गया। वो ट्वेल्व फिक्स हो गया, डी नहीं ट्वेल्व फिक्स हो गया। ट्वेल्व अब थर्टीन फोर्टीन सिक्सटीन नहीं होगा डॉलर लगने के बाद, ठीक है। लेकिन जब इसको आगे ड्रैग करेंगे तो यहाँ पे देखिए क्या हुआ। अब यहाँ पे ये आपका सेवन हुआ तो चलेगा, ठीक है। यहाँ देखा आपने डी जो है तो ई बन गया यहाँ पे, बट यहाँ सी भी डी बन गया। सी तो सी रहना चाहिए था ना मुझे।
जी।
क्या करें इसके लिए,
डॉलर।
हम्म किसको डॉलर करेंगे इसमें, किसको डॉलर लगाएँगे सर?
उम, सर सी।
सी को, हाँ इसको, इसको फ्रीज करना है ना, तो यहाँ पे सी करेंगे, सी का आगे ये number one two three freeze करना है ना,
हाँ जी।
इसको लगा दिए। अब आप एक ही फॉर्मूला को लेके ड्रैग कर दीजिए, चारों तरफ हो जाएगा। तो ऐसा ऐसा क्यों करते हैं? ताकि हमें हर कॉलम में जाकर, ऐसा ना करते तो हर कॉलम में जाके फॉर्मूला लगाना पड़ता ना सर। ऐसे एक फॉर्मूला लगाया और ड्रैग कर दिया और पूरा रिजल्ट हमारा हरा कैलकुलेशन आ गया। आगे चल के जो फॉर्मूले की क्लासेस होगी तो इसको डिटेल में पढ़ाऊंगा, लेकिन फिलहाल ये चीज जरूरत है इसलिए मैंने आपको समझा दिया। आप लोग प्रैक्टिस करेंगे तो आपको समझ में अच्छे तरीके से आ जाएगा, ठीक है।
जी।
अब अब बात आती है प्रोजेक्ट।
हाँ जी सर।
देखिए हर क्लास के बाद कुछ ना कुछ काम आपको मिलेगा। आज का काम ये है कि आ, ये दिख रहा है एक इमेज जो है मैंने कॉपी पेस्ट किया हुआ है, ठीक है ना, कैश मेमो का।
जी।
सेम कैश मेमो की ये आपको फॉर्मेट तैयार करना है, बिल्कुल इसी तरह का, और उसमें आपको अमाउंट को कैलकुलेट करना है और फिर नीचे टोटल कैलकुलेट करना है।
ओके।
एक ऐसे ही डमी data डाल दीजिएगा और फिर उस अमाउंट को कैलकुलेट कीजिएगा रेट और क्वांटिटी के हिसाब से, और फिर उसका टोटल निकालिएगा। हो जाएगा आप लोगों से?
हाँ जी सर।
राहुल जी आपसे हो जाएगा?
यस सर हो जाएगा।
चलिए।
हाँ जी सर।